हेलो एवरीवन, आज ही हमारे वीडियो में हम बात करेंगे Arrested पर्सन्स के rights की। इसलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि किसी भी इंसान को Arrested कब माना जाएगा। तो जब भी जो पुलिस है वो किसी को भी फिजिकली डिटेन कर लेती है तो उसे माना जाता है कि उसे Arrest किया गया है। लेकिन किसी भी इंसान को तब तक Arrest नहीं किया जाता जब तक उसे रीजंस नहीं बताए जा रहे हैं कि उसे क्यों डिटेन किया जा रहा है, उसे क्यों Arrest किया जा रहा है and what is the basis in law जिसकी वजह से उसे Arrest किया जा रहा है, यानी क्या रीजनिंग है, उसने क्या गुनाह किया है, क्या ऑफेंस किया है, लॉ के किस प्रोविजन के अकॉर्डिंग किसके अंदर जो है उसे Arrest किया जा रहा है। जनरली जो पुलिस होती है उसे एक वारंट की ज़रूरत होती है बिफोर अरेस्टिंग एनीवन। तो ये जो वारंट है वो कुछ सिचुएशंस में तो ज़रूरी है और कुछ में नहीं है। अब वो कौन सी सिचुएशंस होती हैं वो समझ लेते हैं। तो ये जो हमारा क्राइम है वो दो तरीके का होता है, cognizable offences and non cognizable offences. Non cognizable offences जो होते हैं उन केसेस में पुलिस को वारंट की ज़रूरत पड़ती है बिफोर अरेस्टिंग एनीवन। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये नॉन-कॉग्नाइज़ेबल offences क्या होते हैं। तो ये वो ऑफेंसेस होते हैं जहाँ पर पुलिस को ना तो एफ आई आर रजिस्टर करने की ज़रूरत है, ना ही इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है और ना ही मजिस्ट्रेट की परमिशन की ज़रूरत है बिफोर अरेस्टिंग एनीवन। इसके अंदर जो ऑफेंसेस इंक्लूडेड हैं इट इंक्लूड्स माइनर ऑफेंसेस जैसे कि एक दूसरे को अब्यूज़ करना, माइनर स्कफल्स या फिर intimidation. So non cognizable offence वो ऑफेंसेस होते हैं जहाँ पर पुलिस को Arrest करने से पहले उस पर्सन को वारंट दिखाना पड़ेगा और ये वारंट उन्हें कैसे मिलेगा? फ्रॉम द मजिस्ट्रेट। यानी पुलिस जो है वो मजिस्ट्रेट के पास जाएगी कि इस, इस पर्सन ने ये गुनाह किया है, ये प्रॉब्लम है या ऑफेंस किया है, और इसके बाद जो मजिस्ट्रेट परमिशन देता है उसी को हम वारंट कहते हैं। So there are two kinds of offences, cognizable offences and non cognizable offences. Non cognizable offence के अंदर अगर पुलिस किसी को Arrest करना चाहती है तो उस केस में उन्हें मजिस्ट्रेट की परमिशन चाहिए होगी और इसी परमिशन को हम वारंट कहते हैं। ये जनरली इंक्लूड करता है माइनर ऑफेंसेस। दूसरी तरफ जो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस हैं उसके अंदर किसी भी तरीके की इन्वेस्टिगेशन की वारंट की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही अगर क्राइम कमिट हुआ है उसकी इन्फॉर्मेशन पुलिस के पास पहुंच रही है तो वो जाते ही उस पर्सन को Arrest कर सकते हैं without any warrant. And generally it includes crime related to murder, rape, dowry death, kidnapping, theft etcetera. तो ये तो हम समझ गए कि किसी भी पर्सन को किन किन सिनेरियोज में विद वारंट Arrest किया जाता है और कब विदाउट वारंट। लेकिन जब भी किसी को Arrest किया जा रहा है एक चीज़ कॉमन है और वो ये है कि जैसे ही उसे Arrest किया गया है उससे पूछा जाएगा कि वो अपने कौन से फ्रेंड या फिर फैमिली मेम्बर को जो है इस बारे में इन्फॉर्म करना चाहता है। तो पुलिस उस इंसान से पूछेगी कि वो किसी फ्रेंड को या फैमिली मेम्बर को इन्फॉर्म करना चाहता है और जिसका भी वो जो है एड्रेस या नंबर, नाम जो भी है वो देंगे उस पर्सन को क्या है इन्फॉर्म किया जाएगा।
कि भाई आपका जो फ्रेंड है या फिर जो फैमिली मेम्बर है उसे अरेस्ट किया गया है इस इस क्राइम के लिए। लेकिन अगर उस पर्सन का जो भी फ्रेंड या फिर फैमिली मेम्बर है वो किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट या टाउन के अंदर रहते हैं तो उस केस में the police must notify them within a period of eight to twelve hours. उन्हें बताना होगा कि इस पर्सन को कब अरेस्ट किया गया है, कहाँ अरेस्ट किया गया है और अब अरेस्ट करने के बाद उसे कहाँ रखा गया है। और नोटिफाई करने का ये जो काम है इसे किया जा सकता है with the help of the legal aid organisation in the district and the police station of that area. तो अब हम बात कर लेते हैं उन सभी rights की जो कि किसी भी Arrested पर्सन के पास अवेलेबल है। यानी जब भी किसी पर्सन को अरेस्ट किया जा रहा है ये सभी rights वो एक्सरसाइज कर सकता है। जिसमें से सबसे पहला राइट तो ये है कि जब भी कोई पुलिस वाला जो है उसको आके अरेस्ट कर रहा है, ही और she can ask that person to identify themselves as police. यानी जब भी पुलिस किसी पर्सन को अरेस्ट करने जा रही है, they should bear accurate, visible and clear identification and name tags with their designations. Second right जो अवेलेबल है वो ये है that you can ask the police to call a lawyer for you. यानी वो आप पुलिस से रिक्वेस्ट कर सकते हो कि आपके लॉयर को फ़ोन मिलाया जाए ताकि वो आके आपकी बेल करवाए या फिर आपका जो केस है वो आगे बढ़े। लेकिन उन सिनारियोज़ में जहाँ पर जो Arrested पर्सन है उसके पास ना तो लॉयर है, ना तो वकील है और ना ही वो उस लॉयर को, उस वकील को अफोर्ड कर सकता है, तो उस केस में क्या होगा, वो कोर्ट से कहेगा, कोर्ट से रिक्वेस्ट करेगा कि किसी लॉयर को उसके लिए अपॉइंट किया जाए। इसके अलावा जो Arrested पर्सन है, जब भी उसे अरेस्ट करने के लिए पुलिस आती है तो वो पुलिस से कह सकता है कि वो वारंट फॉर अरेस्ट दिखाएं, पुलिस रिपोर्ट या फिर कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट दिखाएं जो कि ज़रूरी है बिफोर अरेस्टिंग। इसके बाद ये ज़रूरी है कि जिस भी पर्सन को अरेस्ट किया जा रहा है वो वेरीफाई करे the accuracy of the memo of arrest जो कि पुलिस ने प्रिपेयर किया है बिफोर साइनिंग it. अब ये जो मेमो है इसके अंदर क्या-क्या होता है, डेट होती है, टाइम ऑफ अरेस्ट होता है और ये सब कुछ जो है वो अटेस्टेड होना चाहिए by at least one witness. तो जब भी किसी पर्सन को अरेस्ट किया जाता है क्या होता है, ये मेमो प्रिपेयर किया जाता है और इसके बाद इस पे साइन लिए जाते हैं और इसके अंदर अरेस्ट से रिलेटेड सारी डिटेल्स होती हैं। सो, जब भी आप साइन कर रहे हो तो मेक श्योर कि विटनेस प्रेजेंट है, डेट ऑफ अरेस्ट करेक्ट है, टाइम ऑफ अरेस्ट करेक्ट है। सो, जो भी अरेस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो इस मेमो के अंदर प्रेजेंट होती है। सो इट इज़ नेसेसरी कि जब भी साइन किया जा रहा है ये सारी डिटेल्स जो हैं वो ढंग से चेक की जाएँ बाय द Arrested पर्सन। इसके अलावा जो Arrested पर्सन है वो पुलिस से पूछ सकता है about the eligibility for bail, यानी किस ऑफेंस के लिए उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है और उस ऑफेंस के लिए बेल मिलती भी है या नहीं। तो क्या है बेल की एलिजिबिलिटी, इस बारे में जो Arrested पर्सन है वो पुलिस से पूछ सकता है। And within 48 hours of your arrest आप रिक्वेस्ट कर सकते हो for being examined for major and minor injuries, यानी अपने अरेस्ट के 48 घंटों के अंदर आप ये रिक्वेस्ट कर सकते हो कि कोई भी जो ट्रेन डॉक्टर है वो आपकी बॉडी के अंदर जो भी मेजर और माइनर इंजरीज हैं उन्हें एग्जामिन करें। और ये जो फिजिकल एग्जामिनेशन होगा इसे रिकॉर्ड किया जाएगा in the inspection memo and it will be signed by the police officer. ये इसीलिए किया जाता है ताकि पुलिस के द्वारा किए जाने वाले वायलेंस को प्रिवेंट किया जा सके।
क्योंकि अगर ये मेमो क्रिएटेड है, ये ऑलरेडी जो है इंस्पेक्शन हो चुका है, तो अगर उस इंसान को, उस Arrested पर्सन पे कुछ भी इंजरी होती है तो क्लियरली ये मेमो दिखा दिया जाएगा कि जब उसे Arrest किया गया था उस टाइम पर उसे कोई भी इंजरी नहीं थी, तो इट मीन्स कस्टडी के अंदर उसके साथ ये इंजरी हुई है। तो इसीलिए पुलिस कस्टडी के अंदर किसी भी तरीके के वायलेंस को प्रिवेंट करने के लिए ये ज़रूरी है कि उस पर्सन का 48 घंटे के अंदर अंदर ही इंस्पेक्शन हो। And lastly you should get a copy of the signed inspection memo. तो ये तो बात हो गई Arrested पर्सन्स के राइट की, कैसे जो पुलिस है वो किसी पर्सन को Arrest कर सकती है, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उसके बाद Arrest होने के बाद जो Arrested पर्सन है उसके क्या-क्या rights होते हैं। जनरली जो वुमेन है या मेन है उनके rights सेम होते हैं, लेकिन वुमेन के केस में कुछ और चीज़ें हैं जो पुलिस को ध्यान रखनी होगी। अब वो क्या होती हैं? अगर किसी वुमेन को Arrest किया जा रहा है तो उन्हें सनसेट के बाद और सनराइज से पहले Arrest नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जब भी किसी वुमेन को Arrest किया जा रहा है ये ज़रूरी है कि एक लेडी कांस्टेबल मौजूद हो। लेकिन अगर कोई ऐसी एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस है कि जो वुमेन है जिसे Arrest किया जा रहा है वो बहुत ही ख़तरनाक क्रिमिनल है और अगर उसे अभी Arrest नहीं किया जाएगा तो शायद वो भाग सकती है या शायद कुछ क्राइम कमिट हो सकता है, तो उस केस में जो वुमेन है उसे रात को भी Arrest किया जा सकता है। लेकिन इसके लिए जो वुमेन पुलिस ऑफिसर है उसे सबसे पहले राइटिंग के अंदर परमिशन लेनी होगी from the local judicial magistrate. दो इस रिगार्ड में भी जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ये रूल्स को रिलैक्स कर रखा है। अगर जो arresting ऑफिसर है वो रीजनेबली सेटिस्फाइड है कि दो जो लेडी ऑफिसर है वो अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर Arrest करने में डिले हुआ और इस डिले की वजह से जो इन्वेस्टिगेशन है वो ऑब्स्ट्रक्ट होगी, तो उस केस में जो भी arresting ऑफिसर है वो वुमेन को Arrest कर सकता है। लेकिन ऐसे केस में जो arresting ऑफिसर है उसे उस arrest memo के अंदर रीजंस और सर्कमस्टांसेस बताने होंगे कि क्यों विदाउट लेडी ऑफिसर उस वुमेन को Arrest किया गया है, ऐसा क्या थ्रेट था, ऐसे क्या रीजंस थे जिसकी वजह से ये स्टेप लेना पड़ा। सो, अब हम ये तो जानते हैं कि जब भी कोई पर्सन जो है कोई भी क्राइम कमिट करता है तो उसे कौन Arrest करता है? पुलिस Arrest करती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये Arrest करने की पावर सिर्फ पुलिस के पास ही नहीं होती बल्कि मजिस्ट्रेट के पास भी होती है। यानी मजिस्ट्रेट भी किसी भी पर्सन को Arrest कर सकता है अगर उसने क्राइम कमिट किया है। लॉ मजिस्ट्रेट को भी ये पावर देता है। अगर हम मजिस्ट्रेट्स की बात करें तो there are two types of magistrates which are executive magistrate and judicial magistrate. Executive magistrate होते हैं जैसे कि तहसीलदार और जुडिशियल मजिस्ट्रेट होता है जज। सो, अब तक हम ये तो समझ गए कि जब भी किसी पर्सन को Arrest किया जाता है तो उसके पास क्या-क्या rights होते हैं जो कि वो एक्सरसाइज कर सकता है। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि जब भी किसी पर्सन को पुलिस Arrest करती है तो पुलिस की क्या-क्या ड्यूटीज़ होती हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कि पुलिस को फुलफिल करनी पड़ती हैं। उनकी सबसे पहली ड्यूटी जो होती है वो ये होती है कि जब भी उन्होंने किसी भी पर्सन को Arrest किया है उन्हें उस रिगार्ड में इंफॉर्मेशन देनी होगी। So within twelve hours of the arrest, यानी जैसे ही किसी पर्सन को Arrest किया गया है उसके 12 घंटे के अंदर अंदर उन्हें इन्फॉर्म करना होगा to the police control room कि एक पर्सन को अरेस्ट किया गया है और उस पर्सन को कहाँ पर डिटेन किया गया है, कहाँ पर रखा गया है। इसके बाद जो पुलिस है वो इन्वेस्टिगेशन चालू करती है और एक केस डायरी मेंटेन करती है ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन. अगर हम केस डायरी की बात करें तो ये एक डेली डायरी होती है जिसके अंदर जो ऑफिसर है उसके अंदर सारी डिटेल्स लिखता है, यानी जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन हो रही है उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर क्या क्या हुआ है उस रिगार्ड में सारी डिटेल्स जो हैं वो इस केस डायरी के अंदर लिखी जाती हैं। और जो ऑफिसर ये सारी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है जिसे वो केस डायरी के अंदर लिख रहा है उसकी एक कॉपी जो है उसे मजिस्ट्रेट को भी दिखानी होगी। नेक्स्ट इज चार्जशीट. तो जो भी इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने की है उसके बेसिस पे उन्हें एक चार्जशीट फाइल करनी होगी और ये जो चार्जशीट है वो उन्हें 90 डेज़ के अंदर अंदर फाइल करनी होगी अगर जो अक्यूज्ड पर्सन है वो अभी भी पुलिस की कस्टडी में है। इसके अलावा भी पुलिस की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्यूटी होती है, वो ये होती है कि जैसे ही किसी पर्सन को अरेस्ट किया गया है उसके अरेस्ट होने के 24 आवर्स के अंदर अंदर जो भी नियरेस्ट मजिस्ट्रेट होगा उस पर्सन को, उस अरेस्टेड पर्सन को उस मजिस्ट्रेट के सामने पेश करवाया जाएगा और पुलिस को इंश्योर करने पड़ेंगे वो सभी लीगल ग्राउंड्स जिनकी वजह से उस पर्सन को अरेस्ट किया गया है। इसके अलावा अरेस्ट से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स थे including the memo of arrest वो किसको भेजा जाएगा, to the concern magistrate for their record. लेकिन अगर जो भी अक्यूज्ड पर्सन है, जो भी अरेस्टेड पर्सन है, उसे मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस नहीं किया जा रहा तो उस केस में हेबियस कॉर्पस की एक पिटीशन फाइल की जा सकती है। अभी हेबियस कॉर्पस की पिटीशन क्या होती है इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप न्याय के explainer पे पढ़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर ऐड कर रखा है। तो उसके ऊपर जाके आप इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में इसे डिटेल में समझ सकते हैं। तो अब हम ये तो समझ गए कि किसी भी पर्सन को अरेस्ट करते टाइम जो है अरेस्टेड पर्सन के क्या-क्या rights होते हैं और पुलिस की क्या-क्या ड्यूटीज़ होती है, और जब भी किसी पर्सन को अरेस्ट किया जाता है तो वारंट का क्या रोल होता है। दो ऑफेंसेस होते हैं, again cognizable and non cognizable offence. Non cognizable के केस में वारंट की ज़रूरत होती है और कॉग्निजेबल केस में कोई भी वारंट की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के अलावा भी देयर आर सर्टेन सर्कमस्टांसेस जहाँ पर बिना वारंट के जो पुलिस है वो किसी भी अक्यूज्ड पर्सन को अरेस्ट कर सकती है। अब वो कौन-कौन से सिनेरियोज होते हैं वो हम समझ लेते हैं। अगर कोई भी पर्सन पुलिस ऑफिसर के सामने क्राइम कमिट करता है एट अ पब्लिक इवेंट और अ पुलिस स्टेशन, तो उस केस में किसी भी वारंट की ज़रूरत नहीं है, पुलिस उसे इमीडिएटली अरेस्ट कर सकती है। या फिर जो पुलिस है उसके पास एक रिलायबल इन्फॉर्मेशन आई है, एक कंप्लेंट आई है that a person has committed a cognizable offence, तो उस केस में भी वारंट की ज़रूरत नहीं है, पुलिस इमीडिएटली जाके अरेस्ट कर सकती है।
या फिर जो कोर्ट है उसने उस पर्सन को जिसे Arrest किया जा रहा है उसे डिक्लेयर किया है एज अ प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। या फिर जो पुलिस है they have found someone with a stolen property और उन्हें शक है, उन्हें सस्पेक्ट है कि उसी पर्सन ने उसे स्टोल किया है, देन इन दैट केस उस पर्सन को Arrest किया जा सकता है विदाउट वारंट। या फिर जो पर्सन है वो पुलिस ऑफिसर को ट्रबल कर रहा है इन परफॉर्मिंग देयर ड्यूटी, तब भी उसे ऐसे Arrest किया जा सकता है। या फिर वो पर्सन जो ऑलरेडी Arrested था, पुलिस कस्टडी में था, वो पुलिस की कस्टडी से या फिर जेल से जो है वो भाग गया है, एस्केप कर गया है, तो उसे Arrest किया जा सकता है। या फिर उस पर्सन पे सस्पेक्ट किया जा रहा है, शक किया जा रहा है ऑफ डिसर्टिंग दी आर्मी। इसके अलावा अगर सस्पेक्ट किया जा रहा है कि किसी पर्सन ने जो है वो इंडिया के बाहर क्राइम किया है, तो उस केस में उस पर्सन को वापस से इंडिया लाया जाएगा। या फिर अगर वो जो पर्सन है वो ऑलरेडी कन्विक्टेड है of a crime in the past और उसने अपने रिलीज की जो कंडीशन से उन्हें वायलेट किया है, तो उस केस में भी उसे बिना वारंट के Arrest किया जा सकता है। लेकिन Arrest होने की ये जो पॉसिबिलिटी है वो बहुत ही कम है if that person has been accused of a cognizable crime with a jail time of up to 7 years. लेकिन इसके लिए जो पुलिस है उसके पास एक रिलायबल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए जो कि पॉइंट आउट करे उस पर्सन का इन्वॉल्वमेंट। और इन सर्कमस्टांसेस के अलावा भी जो पुलिस है वो उस पर्सन को तभी Arrest कर सकती है कि अगर उन्हें डर है that that person is likely to escape, या फिर एविडेंस को डिस्ट्रॉय कर देगा, या फिर जो विक्टिम है या फिर विटनेसेस हैं उन्हें इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करेगा, या फिर कोई दूसरा क्राइम कमिट कर सकता है। So this was all about arrested person कि कैसे किसी पर्सन को Arrest किया जा सकता है और उसके क्या-क्या rights होते हैं, पुलिस की क्या-क्या ड्यूटीज़ होती हैं। Thank you for watching this video. Don't forget to follow Nyaaya and do join us again for more of India's Laws Explained.